लेकिन अब से शायद लेट ना हो, क्योंकि वापस से आ गए हैं लखनऊ और अब आपको ढेर सारी क्लासेस मिलेंगी, ढेर सारा ये कंटेंट मिलेगा और मैं भी एक्टिव तरीके से आपको पढ़ा पाऊंगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। 20 जून का Current Affairs आज पढ़ लेते हैं। लेट हुआ है लेकिन आप पढ़ लीजिए क्योंकि Daily Current Affairs है बहुत ज़्यादा ज़रूरी। रिवीजन करेंगे पहले पिछले दिन के Current Affairs का। एक सौ छिहत्तरवें पायदान पर आ गया है पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में भारत, पिछली बार एक सौ अस्सीवें पर था। पंजाब पुलिस ने मिशन निश्चय शुरू किया है ड्रग्स वगैरह के प्रति अवेयरनेस फैलाने के लिए और नशा मुक्ति अभियान के लिए। भारत अपना डीप सी मिशन लॉन्च कर रहा है और ऐसा करने वाला ये छठा देश है। मत्स्ययान भारत लॉन्च करेगा। और साहिल चौहान नाम के एक खिलाड़ी ने मात्र 27 गेंदों में सौ रन बनाकर क्रिस गेल का सबसे तेज टी ट्वेंटी शतक बनाने का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। आलिया भट्ट के द्वारा पुस्तक लिखी गई है एट फाइंड्स ए होम, ये पुस्तक का विमोचन किया गया। तेसम पोंगटे अरुणाचल प्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष चुने गए हैं निर्विरोध। और गुजरात सरकार अधिकतम पवन ऊर्जा स्थापित क्षमता के लिए पुरस्कार जीती है। गुजरात में पवन ऊर्जा स्थापित क्षमता सबसे ज्यादा है। और 8 विजेताओं को कावली पुरस्कार से सम्मानित किया गया। बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का ऑस्ट्रेलियन ओपन जीत लिया ली जी जिया ने, मलेशिया के हैं। मालाबार रिवर फेस्टिवल का आयोजन केरल में किया जाएगा। तो ये थे टॉप 10 Current Affairs के क्वेश्चंस कल की वीडियो से, जिनका आपने किया है एक मिनट में रिवीजन। अब बात करेंगे हम लोग आज की Current Affairs की, लेकिन उससे पहले आपको बता दूं इसकी क्विज और पीडीएफ आपको MJT ऐप पर मिल जाएगी बिल्कुल फ्री में। आप MJT ऐप से उन दोनों का फायदा उठा सकते हो। पहला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में किसने नालंदा विश्वविद्यालय के नए कैंपस का उद्घाटन किया? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने नालंदा विश्वविद्यालय के नए कैंपस का उद्घाटन किया है। नालंदा यूनिवर्सिटी का दोस्तों एक बहुत बड़ा इतिहास रहा है। जब भारत को विश्वगुरु टाइप से जाना जाता था, एक्चुअल में विश्वगुरु बनाने का कारण नालंदा यूनिवर्सिटी थी। मैं बात कर रहा हूं 5वीं शताब्दी की। चौथी पांचवी शताब्दी में स्थापित हुआ था नालंदा विश्वविद्यालय और तब से लेकर के 12वीं 13वीं शताब्दी तक दोस्तों ये ज्ञान का भंडार था। हजारों छात्र दुनिया भर से आते थे यहाँ पर पढ़ने, 10,000 से ज्यादा छात्र विदेशी छात्र आया करते थे पढ़ने। इस पर बहुत सारे आक्रमण हुए, लाखों किताबें पुस्तकें जलाई गईं। इसका इतिहास जो है मतलब बहुत ही अजीब रहा है। 427 ईस्वी में सम्राट कुमारगुप्त ने इसकी स्थापना की थी, लेकिन उसके बाद बहुत सारे इस पर अटैक हुए। 1199 में बख्तियार खिलजी नाम का एक सेनापति था, उसने इसमें आग लगवा दी थी, जिससे यहाँ पर हजारों जो छात्र थे वो मारे गए थे। इसकी जो लाइब्रेरी थी जो कि विश्व प्रसिद्ध थी वो जला दी गई थी। लाखों पुस्तकें जो मतलब इंडिया हर चीज़ में जितना रिसर्च करके जो बड़े-बड़े विद्वानों के द्वारा लिखी गई, जो बहुत सारे फार्मूला थे, बहुत सारे जो विज्ञान थे, वो उसी में दफन हो गए।
लेकिन 28 मार्च 2006 को तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर अब्दुल कलाम जी ने बिहार विधानमंडल में इसके रिवाइवल पर एक विचार रखा और उन्होंने कहा कि यहाँ पर यूनिवर्सिटी को दोबारा से रिवाइव करना चाहिए। 2007 में इनके ही आदेश पर या कहें इनकी रिक्वेस्ट पर, इनकी डिमांड पर नोबेल पुरस्कार विजेता अमर्त्य सेन के नेतृत्व में एक नालंदा मेंटर ग्रुप बनाया गया और आगे चल करके 2014 को 15 स्टूडेंट के साथ एक बार फिर से इसमें पढ़ाई की शुरुआत हुई और आज मात्र 400 हैं, लेकिन 400 स्टूडेंट ये अभी शुरुआत है। अब इसके नए कैंपस का उद्घाटन किया गया है और इसको अब ग्लोबली फिर से प्रमोट किया जाएगा और उम्मीद है कि आने वाले टाइम पर एक बार फिर से ये विश्व गुरु कैंपस बनकर के उभरेगा। 19 जून 2024 को अभी pm modi ने नालंदा राजगीर बिहार में जाकर के इस कैंपस का उद्घाटन किया। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। हाल ही में कहां पर बान जलवायु सम्मेलन 2024 आयोजित हुआ? तो दोस्तों ये बान जलवायु सम्मेलन बान में आयोजित हुआ। बान पड़ता है जर्मनी में, तो जर्मनी के बान शहर में जलवायु समिट हुई, ये क्लाइमेट समिट हुई। ये एक प्रकार से कह सकते हैं कि जैसे होता नहीं कि ये एग्जाम होता है तो एक होता है ईयरली एग्जाम, एक होता है छमाही, हालांकि अब तो सेमेस्टर किया जा रहा है ज़्यादा। तो ये छमाही एग्जाम है क्लाइमेट समिट का। जो ईयरली एग्जाम होगा वो होगा कॉप 29। कॉप 29 तो आपको पता ही होना चाहिए। कॉप 28, कॉप 27 वगैरह मैं आपको खूब अच्छे से बताया हुआ हूँ। इसमें कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की मीटिंग होती है। तो इस बार होना है कॉप 29 समिट। कॉप 29 समिट होगा बाकू अजरबैजान में, लेकिन बाकू अजरबैजान में वो होगा इस साल के अंत में, ठीक है ना। तो इस साल के अंत तक के समझ लो वो ईयरली एग्जाम है, अभी तो चल रहा है छमाही, तो छमाही के लिए यहाँ पर समिट हुई। ये मैं एग्जाम्पल के लिए आपको बता रहा हूँ, छमाही सालाना। यहाँ पर देखो यूएनएफसीसीसी का सहायक निकायों का 60वां सत्र है ये, और बान जलवायु परिवर्तन के नाम से जाना गया क्योंकि ये बान में आयोजित हुआ, ठीक है। अब कॉप 29 में क्या-क्या मुद्दे होंगे, किन पर बात करनी होगी, जलवायु क्लाइमेट चेंजेस को लेकर किन किन टॉपिक्स पर बहस होगी, क्या-क्या इससे निकलकर समझौते आएंगे, डील्स आएंगी, दुनिया भर के दो लोगों को क्या टास्क दिया जाएगा जिससे क्लाइमेट चेंज को रोका जा सके, इन सब पर यहाँ पर बातचीत हुई, ठीक है। तो ये बात याद रखना कि अगला वाला होगा बाकू अजरबैजान में ये कॉप 29 समिट। कॉप 28 कहाँ हुआ था? यूएई में हुआ था। कॉप 27 कहाँ हुआ था? इजिप्ट में हुआ था, मिस्र में। कॉप 26 कहाँ हुआ था? ये हुआ था स्कॉटलैंड में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में दुनिया के सबसे ऊंचे चिनाब रेल ब्रिज पर पहली ट्रेन चली। ये ब्रिज कहाँ बना है? तो ये ब्रिज बना है दोस्तों भारत के जम्मू कश्मीर में। तो जम्मू कश्मीर में दुनिया का सबसे ऊंचाई पर स्थित ये ब्रिज है। ये इतना ऊंचा है कि आप समझो एफल टावर आप नाम सुने होंगे, एफल टावर की ऊंचाई है मात्र 330 मीटर और इस ब्रिज की ऊंचाई है तीन सौ उनसठ मीटर से भी ज्यादा। तो ये देखिए वर्ल्ड हाईएस्ट रेल ब्रिज है और इस पर जब ये बन रहा था तब की तस्वीर है और ये कंप्लीट हो चुका है ब्रिज और इस पर ट्रेन दौड़ेगी, यानी रेलवे ब्रिज है ये। इसकी ऊंचाई यहाँ से चिनाब नदी के ऊपर बना है तो चिनाब नदी से ऊपर इसकी ऊंचाई तीन सौ मीटर की है, ठीक है ना, ये बात ध्यान रखना, 30 मीटर लगभग में ऊपर है एफिल टावर से भी। लागत आई है 1486 करोड़ इसको बनाने में, 30,000 मीट्रिक टन स्टील का उपयोग किया गया है और ये Udhampur Srinagar Baramulla rail link project का हिस्सा है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि ये किसको किसको कनेक्ट करती है, तो आप बताएंगे उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल लिंक परियोजना का हिस्सा है चिनाब रेल ब्रिज, दुनिया में सबसे ऊंचाई पर बना हुआ। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं, जम्मू कश्मीर में है ये। अगला, किस वन्यजीव फिल्म निर्माता को V Shantaram life time achievement award से सम्मानित किया गया? तो अभी हाल ही में दोस्तों सुब्बैया नल्ला मुथु, ये एक वन्यजीव फिल्म निर्माता हैं और इनको V Shantaram life time achievement award से सम्मानित किया गया है। अट्ठारहवां संस्करण था इस बार का और इसको दिया गया वी शांताराम जी के सम्मान में V Shantaram life time achievement award Subbaiah Nallamuthu को। ठीक है, वी शांताराम ये कौन थे? ये बहुत ही फेमस एक फिल्म निर्माता थे। 1990 में इनके सम्मान में शुरू किया गया था ये पुरस्कार सम्मान। ये पुरस्कार दिया जाता है केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्रालय के द्वारा और इसके पहले प्राप्त प्राप्तकर्ता थे एजरा मीर, एजरा मीर। ठीक है, अगला, हाल ही में धनलक्ष्मी बैंक ने किसे अपना प्रबंध निदेशक बनाया? तो धनलक्ष्मी बैंक जो है इसके प्रबंध निदेशक बन गए हैं अजीत कुमार केके। इनका पूरा नाम है अजीत कुमार केके। तो इनको नया एमडी और CEO, managing director and CEO नियुक्त किया गया है। किसका? धनलक्ष्मी बैंक का। धनलक्ष्मी बैंक दोस्तों केरल में एक बहुत ही फेमस बैंक है, केरल में ही इसका हेडक्वार्टर है, त्रिशूर में। अक्सर ये चर्चे में रहता है तो मैं आपको बताता रहता हूँ। त्रिशूर में इसका हेडक्वार्टर है और इसके एमडी और सीईओ अब होंगे अजय अजीत कुमार केके। ठीक है, तीन साल के लिए इनको नियुक्त किया गया है। 20 जून से इनका कार्यकाल शुरू हो रहा है। इसकी स्थापना 1927 में हुई थी, यानी कि ये लगभग 100 साल होने जा रहे हैं इसके, तीन साल अभी और कम है। तो ये बहुत पुरानी बैंक है, त्रिशूर केरल में इसका हेडक्वार्टर है। अगला, भारत के सबसे मूल्यवान सेलिब्रिटी ब्रांड कौन बन गए? तो एक बार फिर से सबसे वैल्यूएबल सेलिब्रिटी ब्रांड बन गए हैं दोस्तों विराट कोहली। विराट कोहली पिछली बार भी थे, इस बार भी हैं, हालांकि उसके पिछली बार रणबीर कपूर थे, लेकिन विराट कोहली का जो आ, कहते हैं ना ब्रांड वैल्यू है ये बहुत ज्यादा है। कितना है ये? इनकी ब्रांड वैल्यू दोस्तों 228 मिलियन डॉलर के आसपास में है। रणवीर सिंह 203 मिलियन डॉलर के, शाहरुख खान 121 मिलियन डॉलर के की ब्रांड वैल्यू है इनकी। ठीक है ना, ये 2023 की रिपोर्ट है, मतलब एक साल में इनकी कमाई। इस रिपोर्ट को तैयार किया है केरोल ने, या क्रोल भी पढ़ते हैं कहीं कहीं, केरोल क्रोल। तो कोहली जो है फिलहाल एक बार फिर से भारत के सबसे वैल्यूएबल सेलिब्रिटी ब्रांड है। अभी फोर्ब्स की लिस्ट आई थी, उसमें मैंने आपको बताया था क्रिस्टियानो रोनाल्डो सबसे ज्यादा कमाई करने वाले इस साल के सेलिब्रिटी बने थे। अगला, फिच रेटिंग ने भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट का अनुमान सात प्रतिशत से बढ़ाकर कितना कर दिया है? तो देखो, फिच रेटिंग ने अभी हाल ही में अपनी एक नई रेटिंग जारी की है भारत की जीडीपी को लेकर के, और इसमें भारत का जीडीपी ग्रोथ रेट का अनुमान इन्होंने बढ़ाकर 7.2 परसेंट कर दिया है। जीडीपी मतलब आप जानते हो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, सकल घरेलू उत्पाद। इसमें इस साल कितनी ग्रोथ हो सकती है? इस साल मतलब किस साल? 2024-25 के फाइनेंशियल ईयर में, जो 1 अप्रैल से शुरू हुआ है 2024 से और चलेगा 31 मार्च 2025 तक, उस वाले फाइनेंशियल ईयर में भारत की जीडीपी कितनी ग्रो कर सकती है, तो ये अनुमान बताया है फिच रेटिंग ने 7.2 परसेंट, ठीक है ना। तो फिच रेटिंग एक रेटिंग एजेंसी है, इसने ग्लोबल इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट जारी की और उसमें इन्होंने बताया, इसमें इन्होंने अगला वर्ष 2025-26 का अनुमान बताया है और उसके भी अगले वर्ष का भी अनुमान बताया है। कितना कितना 2025-26 में इसके अनुसार 6.5 परसेंट और 2026-27 में 6.2 परसेंट की ग्रोथ रहेगी भारत की। ये ग्रोथ हाईएस्ट है। किसी इतनी बड़ी इकोनॉमी का सात प्रतिशत की दर से ग्रो होना जीडीपी, ये बहुत ही बड़ी बात है और इस प्रकार भारत तेजी से बढ़ती हुई इकोनॉमी है। आज के टाइम पर पांचवी सबसे बड़ी इकोनॉमी है। अगला, हाल ही में किस भारतीय स्पेस टेक स्टार्टअप के थाईबोल्ट सैटेलाइट ने पृथ्वी के पंद्रह हजार चक्कर पूरे किए? तो भारतीय स्पेस टेक स्टार्टअप है ध्रुवा स्पेस, इसका थाईबोल्ट सैटेलाइट लॉन्च हुआ था, दो थाईबोल्ट लॉन्च हुआ था, थाईबोल्ट वन, थाईबोल्ट टू। तो ये दोनों सैटेलाइट जो है पृथ्वी के पंद्रह हजार चक्कर पूरे कर लिए हैं। यहाँ पर आप देख पाओगे आर्टिकल है Dhruva space ThaiBolt satellite complete fifteen thousand orbits, और अब ये रिटायर हो रहा है, मतलब इसका अब काम पूरा हो गया है, अब ये बाहर निकल जाएगा, ऑर्बिट से बाहर निकल जाएगा। तो इसको इसरो के द्वारा लॉन्च किया गया था नवंबर 2022 में P S L V C fifty four rocket से। इसरो के मदद से, इसरो के रॉकेट से इसे लॉन्च किया गया था, लेकिन सैटेलाइट बनाया था ध्रुवा स्पेस ने। भारत की कुछ प्राइवेट स्पेस एजेंसीज हैं जो तेजी से ग्रो कर रही हैं और भारत भी चाह रहा है कि स्पेस सेक्टर में प्राइवेट प्लेयर्स को मौका दिया जाए। जैसे आप अग्निकुल कॉस्मोस को नाम सुनते हो, स्काई रूट का नाम सुनते हो, एरोस्पेस, इसके अलावा ध्रुवा हुआ, गरुणा हुआ, ये सभी जो हैं भारत के स्पेस टेक स्टार्टअप हैं जो आगे चलकर इसरो की कहीं ना कहीं मदद करेंगे, इसीलिए अभी इसरो इनकी मदद कर रहा है। ध्रुवा स्पेस की स्थापना 2012 के आसपास हुई थी। संजय नेकांती, कृष्णा तेजा, पुनामा कुरु, अभय एगूर, चैतन्य डोरा, ये सभी मिलकर इसके स्थापना किए थे, जिसमें संजय नेकांती जो हैं ये वर्तमान में सीईओ हैं। अगला, हाल ही में किस फिल्म निर्माता को Nelson Mandela life time achievement award से सम्मानित किया गया? तो अभी हाल ही में दोस्तों विनोद गनात्रा को Nelson Mandela life time achievement award से सम्मानित किया गया है। विनोद गनात्रा एक फेमस फिल्म मेकर हैं और इनको बच्चों की फिल्में बनाने के लिए जाना जाता है। तो इनको Nelson Mandela life time achievement award से अभी सम्मानित किया गया है। ये दक्षिण अफ्रीका का प्रतिष्ठित सम्मान होता है। तो ये अवार्ड पाने वाले ये पहले भारतीय भी बन गए हैं और फिल्म मेकर हैं, एडिटर हैं।
बच्चों के लिए ये ज़्यादा फिल्में बनाते हैं, बच्चों के सीमा के लिए, सिनेमा के लिए प्रसिद्ध हैं। इनको 36 नेशनल और इंटरनेशनल अवार्ड्स मिल चुके हैं अभी तक विनोद गनात्रा को। आगे अगला है, पेटीएम ने किसे अपना नया गैर कार्यकारी स्वतंत्र निदेशक नियुक्त किया? तो पेटीएम के नॉन एग्जीक्यूटिव इंडिपेंडेंट डायरेक्टर नियुक्त किए गए हैं दोस्तों राजीव अग्रवाल। राजीव अग्रवाल जो है ये आए हैं नीरज अरोड़ा की जगह पर। नीरज अरोड़ा अभी कुछ दिन पहले इस्तीफा दे दिए थे, मैंने कवर कराया था क्वेश्चन, और जब वो इस्तीफा दिए थे तब उनकी जगह पर अब आए हुए हैं राजीव अग्रवाल। तो ये नए नॉन एग्जीक्यूटिव इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के रूप में पेटीएम की हेल्प करेंगे। ठीक है, इनका पूरा नाम है राजीव कृष्ण मुरारी लाल अग्रवाल। पांच साल के लिए कार्यकाल के लिए इनको चुना गया है। पेटीएम पर देखा आपने पिछले दिनों में बहुत सारे सैंक्शंस भी लगे, आरबीआई ने पेटीएम बैंक बंद ही कर दिया पूरी तरीके से। फिलहाल दोबारा से रिवाइव कर रहा है कुछ और बैंकों की मदद से, और यहाँ पर राजीव अग्रवाल को नियुक्त किया गया है। पेटीएम के बारे में बेसिक क्वेश्चंस की बात करें तो 2010 में इसकी स्थापना की, की थी विजय शेखर शर्मा ने। 197 कम्युनिकेशन इसकी पेरेंट कंपनी है और नोएडा में इसका हेडक्वार्टर है। विजय शेखर शर्मा इसके एमडी और सीईओ हैं। अगला, तो ये 10 क्वेश्चन थे आज के। और हाँ, एक जरूरी बात देखो, अब रेलवे के एग्जाम्स बहुत तेजी से होंगे, तो ऐसे में आप लोग के लिए ये जो ई बुक लाई गई है साइंस की, क्योंकि साइंस का वेटेज बहुत ज़्यादा है रेलवे के सभी एग्जाम्स में, तो उस ई बुक को आप जो है इसको ले डालिए, क्योंकि इसके प्राइस बढ़ने वाले हैं। और इस नंबर पर व्हाट्सएप करके क्यूआर कोड आपको भेजा जाएगा, उस क्यूआर कोड पर पेमेंट करके 75 रेट्स में आप ये ई बुक प्राप्त कर सकते हैं। इसमें 1100 प्लस क्वेश्चंस हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी हैं, थ्योरी भी है, प्रश्नोत्तर भी हैं और वन लाइनर भी दिए गए हैं। तो आप इस ई बुक का फायदा उठाइए, इस नंबर पर व्हाट्सएप कीजिए अभी के अभी, वरना लेट हो जाएगा। इसका दाम जल्द ही निन्यानवे रुपये होने वाला है। असिस्टेंट लोको पायलट और टेक्नीशियन का अगर आप प्रैक्टिस सेट बुक लेना चाहते हैं, ऑफलाइन बुक, तो ये बुक अब आप ऑर्डर कर सकते हैं अमेजन से, ये भी अवेलेबल हो गई है। बाकी व्हाट्सएप चैनल से जुड़ करके आप ऑनलाइनर प्राप्त कर सकते हो और टेलीग्राम से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। देखते हैं लास्ट डे का क्वेश्चन जो मैंने आपसे पूछा था। 17 जून को मनाए गए विश्व मरुस्थलीकरण रोकथाम दिवस की थीम क्या थी? एवरी लैंड एवरी राइट्स। वैश्विक शांति सूचकांक में शीर्ष पर है आइसलैंड, भारत है 116वें स्थान पर। ठीक है, आज आपको क्या बताना है? आज आपको बताना है भारत में स्थापित सौर ऊर्जा क्षमता के मामले में अग्रणी राज्य कौन सा है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, very very most important question, answer जरूर कीजिए। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में कौन सा देश शीर्ष पर है ये भी बता दीजिए। थैंक यू सो मच यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। टेलीग्राम पर इसकी पीडीएफ मिलेगी, क्विज MJT ऐप पर मिलेगा। मैं मिलूंगा कल की वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।